हेलो दोस्तों नमस्कार वेलकम टो दीस अमेजिंग प्लेटफॉर्म टॉप 10 क्लासेज मैं अभी शेक कुमार आपको गडित पढ़ा रहा हूँ जिसमें हम लोग समुच्चे पढ़ रहे हैं पिछली वीडियो में हमने प्रशनावली एक दसमलो पांच एक दसमलो छे से पहले कि जितने भी उदानट थे सब आपको बता दिये थे आज हम प्रशनावली में आई हुए प्रशनों को हल करेंगे तो सुरू करते हैं वीडियो सबसे पहला प्रशन है कि यदि यक्स और वाई ऐसे दो समुच्चे हैं कि यक्स में 17 वयो हैं वाई में 23 वयो हैं और यक्स सेक्षन वाई ग्यात कीजिए सबसे पहले हम लोग दिये गए प्रशन में दी गई चीजों को क्या करेंगे लिखेंगे प्रसंख्या एक प्रशन में दिया गया है कि नंबर आफ एलिमेंट इन यक्स यान यक्स कितने है 17 फिर नंबर आफ एलिमेंट इन वाई तेईस आगे यत नंबर आफ एलिमेंट इन यक्स यूनियन वाई 29 फिर उन्होंने पूंछा है कि नंबर आफ एलिमेंट इन यक्स इंटरसेक्शन वाई क्या होगा ठीक हम लोगोंने सुत्र आप सुत्र बताय था आप से कि यहां लोग क्या येन intersection, yen, x, union, y, बराबर लिखें, तो क्या लिखेंगे, yen, x, plus, yen, y, minus, यहां क्या हो जाएगा, minus, yen, x, intersection, y, ठीक है, तो यहां में क्या दिया गया है, x, union, y, में कितने है, 38, और x, में केवल कितने है, 17, और y, में कितने है, 23, हमें ग्याद क्या करना था, x, intersection, y, ठीक है, यह हो जाएगा, yen, x, intersection, y, जोड़ लीजे इसे, यह हो जाएगा, 38, बराबर, यह जोड़ेंगे, तो कितना हो जाएगा, 40, कितना हो जाएगा, 40, minus, yen, x, intersection, y, हम लोगों को इसे ग्याद करना, इसलिए इसे, बराबर के 20 और लेके आते हैं, तो इसका चिन्द क्या हो जाएगा, परिवर्टित हो जाएगा, minus से तो क्या हो जाएगा, plus, yen, x, intersection y, बराबर, 40, यह जाएगा, दाहिनी और, तो क्या हो जाएगा, minus 38, यह हो जाएगा, yen, x, intersection, y, बराबर कितना, 2, ठीक है, कि x और y में कितने हैं, 2, अगर आप चाहें, इसे, वे नारेक से भी हल कर सकते हैं, वे नारेक से देख लीजिए, वे नारेक में हमारे पास क्या है, यह, ठीक है, यह हमारे पास कौन है, x है, यह कौन है, y है, और यह जो भाग है, वो कौन है, x, intersection क्या है, y है, और यह जो पूरा भाग दिख रहा है, यह जो पूरा भाग दिख रहा है, वो कौन है, x, union, y, x, union, y, देखे ध्यान से, x में हम हमारे पास कितने हैं 17 और वाई में कितने हैं वाई में हमारे पास कितने हैं 23 ठीक है ना अगर हम लोग पूरे भाग को कवर करें तो 17 और 23 कितना होना चाहिए 38 तो जबकि हमारे पास कितना 2 ज्यादा हो जा रहा है कितना हो जा रहा है 2 ज्यादा तो 2 ज्यादा का मतलब यहां कितने है 2 तो जो बच गये है 17 17 में से यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा कुल 15 और यह हो जाएगा कुल कितना 21 अब आप देख लीजिए y में कुल कितने है 21 ये और 2 ये 23 और देखिए x में कितने है 15 ये और 2 ये कितने 17 और x intersection y में कितने है 2 ठीक है न ये राप का answer बढ़ते हैं अगले प्रस्चिक्यूर प्रसंख्याद 2 प्रसंख्याद 2 में है कि यदि x और y ऐसे 2 समुच्चे हैं कि x union y में 18 है इसमें यन यक्स यूनियन वाई नमबर आफ एलिमेंट इन यक्स यूनियन वाई इसकोल टू 18 नमबर आफ एलिमेंट इन यक्स बराबर कितना है 8 है नमबर आफ एलिमेंट इन वाई कितने हैं 15 हैं कितने हैं 15 तो आपसे पूछा जा रहा है कि नमबर आफ एलिमेंट इन यक्स इंटर सेक्शन वाई कितने होंगे ठीक है देखे हम लोग फिर से क्या लिखेंगे सुत्र लिखेंगे कौन सा नमबर आफ एलिमेंट इन यक्स यूनियन वाई बराबर नमबर आफ एलिमेंट इन यक्स नमबर आफ एलिमेंट इन वाई माईनस नमबर आफ एलिमेंट इस यक्स इंटर सेक्शन वाई देखे, x union Y है, कितने हो जाए है मारे पास? 18, कितने है, आगे बढ़िए, यह देखिए x, réflex में कितने हैा, 8, plus y and y, यह जोडेंगे तो कितने है, 15, minus, यहाँ देखी कितने है, यहाँ में क्या करना है, ग्यात करना है, इसलिए x intersection y, जोड लीजिए, यह हो जाये कितना? 18 ब näपर इस हे जोड़ेंगे तो कितना हो जायेगा? 23 माइनस, yen X intersection Y अब क्या करेंगे? Y 25 अब क्या करेंगे यह जो माइनस में है वो क्या हो जायेगा? प्लस Y X intersection Y बराबर कितना हो जायेगा? यह हमारे पास कितना है 23 है यह उधर जाएगा बराबर के दाई नी ओर तो क्या हो जाएगा minus 18 यह हो जाएगा यह एक्स intersection y बराबर 23 में से 18 गड़ा दीजिए 5 यह रहा क्या प्रसंख्या दो का अंसर यह नंबर आफ एलिमेंट इन let's intersection y कितने हैं 5 मतलब 100 selon y डोनों में आवे उध्यू कितने है 5 प्रसंख्या 3 है की 400 वक्तियों के समू में 250 हिंदी 200 अंग्रेजी बोल सकते हैं कितनेवेक्ती हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों बोल सकते हैं 400 वक्तियों का क्या है समू है सबसे पहले तो हम लोग क्या कर लेते हैं माना क्या कर लेते हैं माना अंग्रेजी क्या अंग्रेजी को ई लिखेंगे हम लोग ठीक है अंग्रेजी तथा हिंदी अंग्रेजी तथा हिंदी हिंदू को क्या लिखेंगे यह लिखेंगे ठीक है माना अंग्रेजी तथा हिंदी बोलने वाले बोलने वाले कुल व्यक्ति कुल व्यक्ति नमबर आफ फीपि रिन यूनियनिय यच इसकुल टू कितना है चार सो इसकोटी ड्रॉक्त फिर आगे उन्होंने का है कि दो सो पचास क्या बोलते हैं हिंदी दो सो पचास क्या बोलते हैं हिंदी बोलते हैं फिर उन्होंने कहा कि दो सो अंग्रेजी बोलते हैं दो सो क्या बोलते हैं अंग्रेजी बोलते हैं तो उन्होंने कहा है कि बताइए कि दोनों भासा हिंदी और इंग्लिस दोनों कितने लोग बोलते हैं तो हम लोग क्या करेंग हम लोग सुत्र लिख देते हैं कौन सा यह या रहा है यह यह पर हमारे पास ए और याच है युणिन यस बराबर यह इन इपलेस यह अनिय इच मैंनस यह इंटर सेक्शन इस ठीक है, देखिए, E union H, E union H कितना है, 400, बराबर E में कितने हैं, E में आपास 200 है, H में कितने हैं, 250, 250, माइनस, E union E intersection H, दोनों को जोड लीजिए, और intersection H को इस पर पच्छांदर कर लीजिए, तो यहां कितना हो जाएगा, 400, बराबर 450, माइनस E union E intersection H, देखिए, इसे पच्छांदर कर दीजिए, इस पर, तो यह क्या हो जाएगा, E intersection H, पराबर 450, माइनस 400, ठीक है, यहां कितना हो जाएगा, कुल मिला जुला करके, 450 में से 400 घट जाएगा, यह हो जाएगा, E intersection H, पराबर कितना 50, ठीक है, यह है आपके प्रसंख्या 3 का आंसर, बढ़ते हम लोग, अगले प्रसंख्या 4, देखें, प्रसंख्या 4 में, यदि S और T ऐसे दो समुच्चे हैं, कि S में 21 होयो, फिर से उन्हों ने दिया क्या है, नंबर आफ एलिमेंट इन S 21 और नंबर आफ एलिमेंट इन T हमारे पास कितना है 32, और उन्होंने का है, कि नंबर आफ एलिमेंट इन, नंबर आफ एलिमेंट इन S intersection T, 11, कितने हैं, 11, भी जा हहा है तो नंबर आफ ऐलिमेंट in सbutor किया कि देखिए नंबर्ब आफ इनियainen टी तो मोग्व के पास क्या है ? हमारा सुत्र है कौन सा सूत्र लिख देते हैं number of number of element in yes union t बराबर number of element in yes plus number of element in t minus number of element in yes intersection t देखे हमें यह इस बार क्या करना है ज्याद करना है तो number of number of element in yes कितना है 21 plus number of element in t कितना है 32 32 minus yes intersection t में कितना है 11 यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा दो और एक तीन तीन और दो पांच माइनस कितना 11 तो कुल मिला जुला कितना हो जाएगा तीन में से गए दो पांच में से गए चार तो यह हो जाएगा number of student in yes union t ठीक है number of element in yes union t यह रहा है आपके क्या प्रसंख्या 4 के आंसर ठीक आई हो वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलेंगे next वीडियो में तब तक क्या लिए जय हिन जय भारत